जी हाँ, बड़े NBFCs को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कुछ राहत मिली है प्रोविजनिंग नॉर्म्स जो अभी रिलीज किए गए हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने स्केल बेस्ड रेगुलेशंस के तहत जो बड़ी NBFCs हैं, जो अपर लेयर में NBFCs हैं, उनके लिए प्रोविजनिंग नॉर्म्स रिलीज किए हैं और वो 1 अक्टूबर 2022 से लागू होने हैं। अभी तक NBFCs को करीब 0.4% की स्टैंडर्ड प्रोविजनिंग करनी पड़ती थी। कोई भी स्टैंडर्ड एसेट यानी कि वो NPA नहीं हुआ है, लोन दिया है, वहां पर भी 0.4% की प्रोविजनिंग करनी पड़ती थी। जो अभी के करंट नॉर्म्स रिलीज हुए हैं वहां पे कुछ कैटेगरीज में NBFCs को राहत मिली है। उदाहरण के तौर पर इंडिविजुअल हाउसिंग लोन्स और SME loans पर अब 0.25% प्रोविजनिंग करनी पड़ेगी स्टैंडर्ड एसेट्स पर, जो पहले 0.4% करनी पड़ती थी। लेकिन टीजर लोन्स पर यहाँ पर जो प्रोविजनिंग है वो ज़्यादा रखी गई। साथ ही साथ कमर्शियल रियल एस्टेट पर 0.75% की प्रोविजनिंग करने को बोला गया है जो रेजिडेंशियल हाउसिंग में है, लेकिन other commercial real estate loans पर 1% की प्रोविजनिंग करनी होगी जो कि पहले से कहीं ज़्यादा है। हालांकि जो बाकी सारे कैटेगरीज हैं जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने स्पेसिफाई नहीं किए हैं वहां पर 0.4% की जो प्रोविजनिंग है वो कंटिन्यू रहेगी। आपको याद होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने स्केल बेस्ड रेगुलेशन रिलीज किए थे क्योंकि सभी NBFCs को अलग अलग मापदंडों पर मापा जाएगा और इसीलिए सबके लिए अलग अलग नॉर्म्स होंगे। ये पिछले साल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिलीज किया था और अभी प्रोविजनिंग स्पेसिफाई किए हैं जो कि टॉप लेयर यानी अपर लेयर ऑफ NBFCs के लिए।